एक सर्वे के अनुसार इंडिया में Miscarriage यानी कि गर्भपात का रेट 32 परसेंट है और इसमें से 80 परसेंट Miscarriage अर्ली प्रेगनेंसी यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही हो जाते हैं। इसलिए हर गर्भवती महिला को Miscarriage के बारे में जानना चाहिए, क्योंकि Miscarriage के सिम्टम्स को देखते ही यदि इसका इलाज किया जाए तो Miscarriage को रोका जा सकता है। तो आज हम इसके साइन, कॉजेस और प्रिवेंशन के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम इसके साइन एंड सिम्टम्स के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि आपको जब ये Miscarriage होने वाला होता है तो आपको क्या क्या सिम्टम या फिर संकेत देखने को मिलते हैं। तो नंबर वन, वेजाइना से हल्का ब्लड आना। तो ऐसी कंडीशन में वेजाइना से हल्का हल्का ब्लड आ सकता है, मेडिकल भाषा में इसे हम स्पॉटिंग कहते हैं। नंबर टू, या खून का थक्का निकलना, तो ऐसे में खून का थक्का भी निकल सकता है। नंबर थ्री, गुलाबी म्यूकस का आना। इन तीनों केसेस में जितना जल्दी हो सके आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए और गर्भवती महिला को ऐसी कंडीशन में आराम करना चाहिए। इस तरह के केस में डॉक्टर कुछ मेडिसिन देते हैं, जैसे कि प्रोजेस्टिन, जिसके कुछ ब्रांड नेम है Duphaston, Susten, Fetugard, Gestin and Proluton Depot. इसके अलावा कुछ इंजेक्शन भी लगा सकते हैं, जैसे कि इंजेक्शन एचसीजी, जिसके कुछ ब्रांड नेम है हुगॉग एंड प्रोफासी, और कभी-कभी इकोस्प्रिन टैबलेट भी दे दी जाती है। गर्भपात का दूसरा संकेत है पेट के निचले भाग में दर्द होना, तो इसे भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। ऐसे कंडीशन में भी आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो इस तरह के केस में डॉक्टर कुछ यूटेराइन रिलैक्सेंट देते हैं, जैसे कि आइसोसुप्राइन, जिसके ब्रांड नेम है टिडिलॉन, यूडिलॉन, सुप्रॉक्स, वैसोडिलॉन एंड डुवोडिलॉन, या फिर रिटोड्राइन मेडिसिन भी दे सकते हैं, जिसके कुछ ब्रांड नेम है रिटोलॉन, यूटोडिन एंड यूटोपार आदि, जिससे दर्द कम हो जाता है। इसका तीसरा संकेत है ट्रू कॉन्ट्रैक्शन। तो इसमें क्या होता है, इसमें हर पाँच से बीस मिनट में तेज़ दर्द होता है। और इसका फोर्थ सिम्टम है वेट लॉस। तो इसमें सामान्यतः कोई मेडिसिन नहीं दी जाती है, बस न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट दिया जाता है, जैसे कि प्रोटीन पाउडर। अब हम बात करते हैं इसके कॉजेज़ की, यानी कि Miscarriage क्यों होता है। तो इसका पहला कॉज है क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी। तो जाइगोट के क्रोमोसोम असामान्य हो जाते हैं, जिससे एम्ब्रियो या फिर भ्रूण का पूर्ण विकास नहीं हो पाता और समय से पहले प्रेगनेंसी लॉस हो जाता है। तो ऐसे में भी कोई मेडिसिन नहीं दी जाती है। इसका दूसरा कॉज है हार्मोनल इम्बैलेंस। तो लगभग पंद्रह परसेंट Miscarriage इसी कारण से होते हैं। तो ऐसे में प्रोजेस्टिन या फिर एचसीजी मेडिसिन दी जाती है। इसका तीसरा कॉज है पीसीओएस, जिसकी फुल फॉर्म है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसऑर्डर या फिर सिंड्रोम। जिन महिलाओं को पीसीओएस रहता है उन्हें पहले से ही मेडिसिन दे दी जाती है और प्रेगनेंसी हो जाने के बाद भी मेडिसिन को कंटिन्यू रखा जाता है, जिससे उन्हें Miscarriage की प्रॉब्लम आगे चलकर नहीं होती है। इसका फोर्थ कॉज है प्लेसेंटल प्रॉब्लम्स। तो बच्चे को माँ से जोड़ने वाली एक नलिका होती है जिसे कि हम प्लेसेंटा कहते हैं। तो कभी-कभी इसमें कुछ समस्याएं हो जाती हैं, जैसे कि placental abruption, placenta previa and placenta accreta. तो इस तरह के केस में सिजेरियन डिलीवरी की ज़रूरत हो सकती है। इसका फिफ्थ कॉज है इनकॉम्पिटेंट सर्विक्स, यानी कि कमज़ोर गर्भाशय। कमज़ोर सर्विक्स शिशु के वजन को सह नहीं पाता है और Abortion होने का चांसेस बढ़ जाता है। और इसका सिक्स्थ कॉज है chronic illness and high fever, यानी कि ऐसी महिलाएं जिन्हें पहले से कोई बड़ी समस्या या बड़ी बीमारी होती है तो उनमें भी Abortion के चांसेस बढ़ जाते हैं, जैसे कि हृदय रोग, किडनी रोग, लीवर रोग या फिर डायबिटीज़। तो इन सभी में Miscarriage की संभावना बढ़ जाती है। अब बात करते हैं हम इसे कैसे रोक सकते हैं या फिर prevention of miscarriage. Number one, avoid smoking, alcohol and caffeine. आपको प्रेगनेंसी के समय स्मोकिंग, अल्कोहल और कैफीन नहीं लेना चाहिए।
अवॉइड बीइंग ओवरवेट और अंडरवेट, आपका वेट ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। Do not take medicine like pain killers, retinoids, methotrexate, misoprostol और एंटी डिप्रेसेंट्स, तो आपको ये सभी दवाएँ नहीं लेनी चाहिए। Save yourself from infections and malnutrition, आपको खुद को इन्फेक्शन से बचाना चाहिए और अब खुद में न्यूट्रिशन की कमी नहीं होने देना चाहिए। एंड लास्ट है do not take semi ripe और ग्रीन पपाया, आपको हरा पपीता नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें ऐसी प्रॉपर्टी पाई जाती है जो कि यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को इंक्रीज कर देती है और उससे Abortion के चांसेस बढ़ जाते हैं।